दोस्तों, हम सभी जीवन में परेशान हो जाते हैं, मुश्किलें आती हैं, टूट जाते हैं। जीवन कई बार लगता है कि ख़त्म सा हो गया है, कुछ नहीं बचा है, परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और कई बार अति उत्साहित हो जाते हैं जब कुछ हाथ लगता है, कोई सफलता मिलती है तो। तो ऐसी ही समस्या को समझने के लिए आज हम एक कहानी आपको बताएंगे, एक कहानी सुनाएंगे जिससे कि जीवन में बैलेंस आ सके। बहुत से लोगों को देखा होगा आपने, डिप्रेशन तक में चले जाते हैं। एक बहुत अच्छी लाइन लिखी हुई है कि कनक कनक ते सौगुनी मादक ताधिताय, यही खाए बौराए नर वही पाए बौराए नर। यानी कि कनक कहा जाता है धतूरे को और कनक कहा जाता है सोने को। तो कनक कनक ते सौगुनी, ये दोनों एक दूसरे से बढ़ कर के हैं। एक को खा करके पागल हो जाता है इंसान, यानी कि धतूरा आप खा लेंगे तो पागल हो जाएंगे। यही खाए बौराए नर वही पाए बौराए, यानी कि और धन दौलत रुपया पैसा कनक सोना जब मिल जाता है पागल हो जाते हैं, सो नहीं पाते हैं तब भी पागल हो जाते हैं। तो ये स्थिति क्यों उत्पन्न होती है, इस बात को कैसे हैंडल करना चाहिए, ये आइए एक कहानी के माध्यम से समझते हैं। तो इसलिए वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप अंत तक ज़रूर देखिएगा और अंत में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों, एक समय की बात है, संत माकरियो एक उच्च कोटि के साधक थे। उन्होंने धर्म और दर्शन का बहुत चिंतन किया था, बहुत ही मनन किया था। जीवन को अनेक दृष्टिकोणों से परख करके किसी निर्णय पर पहुंचना उनका स्वभाव था, यानी कि हर पहलू पर ध्यान देते थे वो, फिर निर्णय पर पहुंचते थे। एक दिन उनका एक शिष्य उनके पास आया और बोला, गुरुदेव, मुक्ति का मार्ग क्या है? मैंने अनेक ग्रंथों को छान डाला, किंतु मेरी समस्या का समाधान नहीं हुआ, मैं बहुत परेशान हूँ। माकरियो ने शिष्य के प्रश्न को दोहराया और कुछ क्षण ठहर करके बोले, तुम्हारे सवाल का जवाब मैं ज़रूर बताऊंगा, लेकिन पहले एक काम करो, कब्रिस्तान में जाओ और वहाँ पर जितनी भी कब्रें बनी हुई हैं उन सबको खूब सारी गालियाँ दे करके आओ। संत माकरियो उससे बोले, उन कब्रों को जितना भला बुरा कह सकते हो तुम, उतना भला बुरा कहना और फिर लौट करके मेरे पास आना। गुरु के बेतुके आदेश को सुन करके शिष्य को बहुत हैरत हुई, बहुत उसको आश्चर्य हुआ, लेकिन ये सोचकर कि इस बात में कुछ न कुछ जरूर होगा, वो कब्रिस्तान की ओर चल दिया। वहाँ जा कर के उसे जितनी गालियाँ आती थीं भर भर के उसने कब्र को गालियाँ देनी स्टार्ट कर दी। उसने कब्र को खूब भला बुरा कहा और गुरु के पास लौट आया। गुरु ने पूछा, क्या तुम्हारी गालियाँ सुनकर उन कब्रों में से किसी ने कुछ तुमसे कहा? शिष्य ने उत्तर दिया, नहीं गुरुदेव, सब की सब तो मौन थी।
अब संत बोले, एक बार और जाओ वहाँ पर और फिर इस बार भी सभी कब्रों के पास ही जाना है तुम्हें, लेकिन प्रशंसा करना है सबकी। बस ध्यान रखो, पिछली बार गालियाँ दे करके आए हो, इस बार जाओ खूब सारी प्रशंसा करके आना, कब्रों की प्रशंसा करना अच्छे से, जितनी कर सकते हो उतनी प्रशंसा करके आना। गुरु के आदेश का पालन शिष्य ने किया और वापस आकर के बताया कि कब्रें तो पहले की तरह ही शांत बनी रहीं, उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। जब गुरु ने पूछा कि इस बार क्या प्रतिक्रिया मिली तो उसने ऐसा बताया। अब संत माकरियों ने कहा, वत्स, ये समभाव ही मुक्ति का मार्ग है। यानी कि चाहे कैसी भी परिस्थिति क्यों न हो जाए जीवन में, हमें समभाव में ही रहना चाहिए। जीवन में सुख मिले तो फूलना नहीं है और दुख मिले तो हताश मत होना, बस यही मुक्ति का मार्ग है। यानी कि ये सब पार्ट है जीवन का, इससे विचलित नहीं होना चाहिए। सफलता मिल गई उसको खुश होकर के एंजॉय कीजिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। परेशानी आ गई, समय के साथ उसका सामना कीजिए, उस परेशानी का सही से सामना कीजिए, इससे बेहतर और कुछ नहीं होगा। और ध्यान रखना चाहिए जीवन में कि परेशानी कितनी भी बड़ी हो, अगर हम उसे समय देंगे वो धीरे-धीरे निकल जाएगा, पास्ट हो जाएगा और हम प्रेजेंट को बेहतर बना करके फ्यूचर को बेहतर कर सकेंगे। लेकिन वहाँ पर टूट करके कोई ऐसा कदम उठाएंगे जो कि अनुचित होगा तो उसका खामियाजा फ्यूचर में भी भुगतना पड़ेगा। प्रेजेंट में भी अपने आप को परेशान करेंगे और फ्यूचर भी परेशान हो जाएगा, पास्ट तो वैसे ही परेशान हो गया है। तो इसलिए अब आपको डिसीजन लेना है कि पास्ट की तरह से ही आपको प्रेजेंट और फ्यूचर को भी बर्बाद करना है कि अभी से आपको प्रेजेंट को बेहतर बना लेना है और जब प्रेजेंट को बेहतर करेंगे तो पास्ट वैसे ही बेहतर हो जाएगा और फ्यूचर भी बेहतर होता जाएगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि प्रेजेंट को हमेशा खुशी के साथ जिएं। बहुत ज़्यादा सफलता से आपको विचलित नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा दुख मिलने से हताश नहीं होना चाहिए। यही आज के इस वीडियो के माध्यम से हम कहना चाहते हैं। अगर मन में कोई परेशानी है, उलझन है, कोई भी समस्या है तो आप कमेंट्स करके अपने मन की उलझन को लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपकी बातों का जवाब ज़रूर दें इस चैनल के माध्यम से। ये हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं आप सभी के लिए। मन की बात आप अपने शेयर कर सकते हैं कमेंट्स के माध्यम से, या फिर इस चैनल पर आप जब जाएंगे डिस्क्रिप्शन में तो वहाँ पर नंबर दिया हुआ है, आप अपने सवाल व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आप में से जिसका सवाल अच्छा लगेगा या फिर जिसकी परेशानी बड़ी लगेगी उस पर वीडियो आने वाले दिनों में सप्ताह में एक दिन रखेंगे, आपके लिए ज़रूर बनाएंगे। फ़िलहाल आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। आपका कमेंट हमारा हौसला अफजाई करता है कि हम आपके लिए और अच्छी वीडियोज़ आगे लेकर के आते रहें। फ़िलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। वीडियो को अंत तक देखा आपने, इसलिए दिल से धन्यवाद।